हेलो एवरीवन, नमस्ते, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel best notes tutorial पर। आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। आप सभी लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए और वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्ते दोस्तों, मैं मनवर सिंह आप सभी लोगों के बीच पुनः एक बार। चलिए बिना देरी के वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो पहला एमसीक्यू है आप लोगों के लिए, उत्तराखंड का निम्न में से कौन सा मेला काली और गौरी नदियों के संगम पर आयोजित किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए है जौलजीबी मेला, ऑप्शन बी है उत्तरायणी मेला, ऑप्शन सी है बग्वाल मेला और ऑप्शन नंबर डी है गिंदी मेला। तो आपका इसमें जो सही जवाब होगा वो होगा जौलजीबी मेला। ऑप्शन नंबर ए जौलजीबी मेला। उत्तराखंड में काली और गौरी नदियों के संगम पर एक मेला आयोजित किया जाता है, जो मेला कहलाता है जौलजीबी मेला। अगला एमसीक्यू है, निम्नांकित में से गढ़वाल पेंटिंग्स नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ऑप्शन आप पढ़ सकते हैं, यहाँ पे दिए गए हैं। इसमें जो आपका सही जवाब होगा वो होगा Mukundi Lal. Option number A सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान कैलाश मानसरोवर में सबसे कम दूरी पर स्थित है? नारायण आश्रम, मायावती आश्रम, अनासक्ति आश्रम और तवाघाट आश्रम। तो सही जवाब होगा Narayan Ashram. Option number A आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में भकार शब्द का उपयोग होता है यानी किसके लिए? तो सही जवाब होगा आपका खाद्यान्न संग्रह के लिए। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में हस्तशिल्प सामग्री मोस्टा को उत्पादित करने में निम्न में से कौन सा कच्चा माल प्रयोग में लाया जाता है? तो रिंगाल आपका इसमें सही जवाब होगा। उत्तराखंड में जो हस्तशिल्प सामग्री बनते हैं जैसे मोस्टा और भी कुछ चीज़ बनते हैं तो वो रिंगाल से बनाए जाते हैं। अगला एमसीक्यू है, हेमकुंड झील घिरी हुई है। तो सात हिमाच्छादित शिखरों से हेमकुंड झील घिरी हुई है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, स्कंद पुराण में गढ़वाल को किस नाम से जाना जाता है? तो केदारखंड आपका सही जवाब होगा। स्कंद पुराण में गढ़वाल के लिए केदारखंड शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला एमसीक्यू है, भागीरथी नदी अलकनंदा नदी से मिलती है। तो देवप्रयाग में आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में चिपको आंदोलन की प्रथम सूत्रधार महिला है। तो गौरा देवी आपका इसमें सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर ए। उत्तराखंड में चिपको आंदोलन की प्रथम सूत्रधार यानी चिपको आंदोलन की शुरुआत हम कहेंगे तो गौरा देवी ने किया था। अगला एमसीक्यू है, निम्न में से तालों का प्रदेश किसे कहा जाता है? तो तो नैनीताल आपका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। नैनीताल क्या है? तालों का प्रदेश नैनीताल को कहते हैं। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य का लगभग कितना प्रतिशत भूभाग पर्वतीय है? तो अट्ठासी प्रतिशत है उत्तराखंड का भूभाग, ऑप्शन नंबर ए।
अगला एमसीक्यू है, अगला एमसीक्यू है, कालिदास द्वारा वर्णित कण्वाश्रम किस नदी के तट पर स्थित था? सल्ट, मालिनी, मंदाकिनी, यमुना। तो सही जवाब होगा मालिनी नदी के तट पर। कालिदास द्वारा वर्णित जो कण्वाश्रम था वो मालिनी नदी के तट पर स्थित था। अगला एमसीक्यू है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तराखंड के इतिहासकारों में नहीं है? हरिकृष्ण रतूड़ी, बद्रीदत्त पांडे, चंद्र सिंह गढ़वाली, शिव प्रसाद डबराल या चारण हम कहेंगे। तो चंद्र सिंह गढ़वाली आपका इसमें सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में क्षेत्रफल की दृष्टि से अवरोही क्रम में सबसे बड़े तीन जिले कौन से हैं? चमोली, उत्तरकाशी और पिथौरागढ़। ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड में कुल कितने जनपदों की सीमा पड़ोसी देशों को छूती है? तीन, चार, पाँच, छः। तो पाँच आपका इसमें सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर सी। उत्तराखंड में कुल पाँच जनपदों की सीमा पड़ोसी देशों को छूती है। अगला एमसीक्यू है, जानेश्वर का मृत्युंजय मंदिर किस राजा ने बनवाया था? शालिवाहन, शक्तिवाहन, कटारमल और जयसिंह। तो शालिवाहन आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में स्थापित मूर्ति कहाँ से निकाली थी? नारद, नादरकुंड, गौरीकुंड, गंगा नदी और हेमकुंड। तो नादरकुंड आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, अलकनंदा और मंदाकिनी के संगम पर स्थित शहर है? देवप्रयाग, नंदप्रयाग, रुद्रप्रयाग, विष्णुप्रयाग। तो रुद्रप्रयाग आपका सही जवाब है, ऑप्शन नंबर सी। एमसीक्यू है, उत्तराखंड के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री थे नित्यानंद स्वामी, भगत सिंह कोश्यारी, नारायण दत्त तिवारी और भुवन चंद्र खंडूड़ी। तो नारायण दत्त तिवारी आपका सही जवाब होगा। अगला एमसीक्यू है, उत्तराखंड राज्य के हिमनदों को सर्वाधिक खतरा किससे है? तो ग्रीन हाउस गैसों से आपका इसमें सही जवाब होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका सही जवाब है। ग्रीन हाउस गैसों से उत्तराखंड राज्य के हिमनदों को सर्वाधिक खतरा है।